इस देश में सत्यनारायण कथा राजनीतिक मुद्दा बनी, इस देश में भागवत और अखंड रामायण राजनीतिक मुद्दा होती है। मंदिर में कौन जाए, दरगाह में कौन जाए, कौन नहीं जाए, उसमें लट्ठम लट्ठम सियासी लोग कूदते हैं। छठ यहां मनाओ कि वहां मनाओ, उस पर राजनीतिक दल कूदते हैं। तो इसमें कूदने में क्या समस्या है भाई, सब कूदो। अब बस एक तो बात ये स्थापित होनी चाहिए, आपस में छींटाकशी बंद करो। जब सब उसी कुआं का पानी पी रहे हो तो आपस में क्यों छींटाकशी कर रहे हो भाई? काम तो सब वही कर रहे हैं। दूसरा मसला, मैं एक बुनियादी सवाल उठाता हूं। सेवेंथ पे कमीशन जब इस देश में सेंट्रल गवर्नमेंट ने लागू किया और उसके अनुक्रम में राज्यों ने लागू किया, सुन लीजिएगा उदयवीर भाई आप भी, नवीन जी आप भी और ओंकार जी आप भी, पता है चार लाख अस्सी हजार करोड़, कितना? चार लाख अस्सी हजार करोड़ का अतिरिक्त बोझ पड़ा भारत पर, सेंटर एंड स्टेट्स मिला के। आज तक के इतिहास में कभी किसानों को इतना बड़ा पैकेज नहीं दिया गया। पचहत्तर हजार का करोड़ का मनमोहन सिंह देके गए थे, दोबारा सरकार में आ गए थे झप्प से। क्या दो दो हजार रुपया आप भी दे रहे हो, सब जोड़ लेना, लेकिन चार लाख अस्सी हजार करोड़ नहीं हो सकता। क्या किसी ने चर्चा की, किसी ने हंगामा किया? नहीं ना। देश के पचास बड़े इंडस्ट्रियल हाउसेस का जितना कर्जा राइट ऑफ हुआ, वेव ऑफ हुआ, उसका तीस प्रतिशत कभी किसानों को इस देश में नहीं मिला सरकारी मदद। इसका काट कर दो तो मैं पत्रकारिता छोड़ दूं। सब दल मिलकर सोच लेना, गूगल भी देख लेना। और एक बात कहता हूं, लंबा मत जाइए, मैं ये, ये, जवाहरलाल नेहरू की बात नहीं करूंगा। उन्नीस सौ सत्तर को बेस ईयर मान लो ओंकार बाबू, तब जो गेहूं का रेट था, किसान का फसल, गेहूं का रेट, किसान की इनकम मूल रूप से, और तब जो प्राइमरी स्कूल के मास्टर की तनख्वाह थी सरकारी, और आज सत्तर से अब तक, ठीक ना, पचास साल हुए, पचास साल में वो तनख्वाह बढ़ गई चार सौ गुना। और गेहूं कितना बढ़ा? गेहूं का ये समर्थन मूल्य या बाजार मूल्य, जो मूल्य मान लो, इसमें लट्ठम लट्ठा ही नहीं, दो चार रुपया फादिल ले जाओ। पता है, शर्मिंदगी से सिर झुक जाए हमारा।
तब सोना क्या भाव था और अब सोना क्या भाव है, और गेहूं कितना बढ़ा, धान कितना बढ़ा किसान का, कभी सोचा है क्या? सब लोग हवा हवाई हाके पड़े हो, जाके कभी देख तो लो पलट के। सरकारी कर्मचारियों को, सबको नहीं लेकिन सब भत्ते जो गवर्नमेंट सेक्टर में हैं प्रचलित इस वक्त, मेरे शब्द को ध्यान से रखिएगा नहीं तो गलत बात पर मुझे बाद में कोट करो। गवर्नमेंट सेक्टर के एम्प्लॉइज के लिए जितने किस्म के भत्ते हैं इस वक्त भारत में, पूरे देश में, वो करीब सवा सौ किस्म के भत्ते हैं। ओंकार भाई, सवा सौ किस्म के, सवा सौ संख्या के लगभग, दो चार कम ज्यादा। इस देश की सत्तर फीसदी आबादी किसी भत्ते की हकदार नहीं क्या? इसके बच्चे नहीं हैं, उनको पढ़ना लिखना नहीं है, इसे हारी बीमारी नहीं है, इसे ट्रैक्टर ट्राली नहीं खरीदनी, ये कपड़ा नहीं पहनता कि धुलाई के पैसा में साबुन मिल जाए। क्या किया ये तो बता दो, ये तो बताओ भाई किया क्या है? कौन दधीच हुआ इस देश में, वो उसका चेहरा तो दिखाओ हमको भी, जिसने अपनी हड्डियां किसानों के लिए दान कर दी हो। है क्या कोई ऐसा दधीच? और एक बात आलोक वर्मा आपसे भी कहूंगा, कड़वी भाई, बुरी लगे तो माफ कर देना मित्र, नेता होते तो मैं कहता बुरी लगे तो अपने घर रहो, आपसे ये कह रहा हूं माफ कर देना मुझे। एक बार मुजफ्फरनगर के उदयवीर भाई सुन लीजिए, बड़ी अच्छी बात है। मुजफ्फरनगर के कुछ बुजुर्ग किसान आए मेरे पास, उन्होंने हमसे कहा कि अग्निहोत्री जी क्या करें, सब सर चुनाव लड़ते हैं सब दल तो आके पांव छूते हैं और कहते चचा बस तुम्हारे ख्याल रखेंगे, वो होने के बाद बोले फिर सब अपनी गति चलते। मालूम मैंने क्या कहा था, वही बात आज दोहराता हूं, वो नहीं करोगे तो ऐसे ही आज यहां धरने पे हो, कल कहीं और धरने बैठना पड़ेगा, ये जान लो। लाठी खाओ, डंडा खाओ और धरना दो। जब तक किसान जात और मजहब से ऊपर उठ के सिर्फ एक पहचान पर वोट नहीं करेगा कि हम किसान हैं, तब तक राजनीति पर आपका नियंत्रण नहीं होगा।
बिल्कुल।
पैंसठ सत्तर फीसदी सीधी और परोक्ष रूप से जुड़ी आबादी जोड़ लीजिए तो लगभग सत्तर जाती है। छोड़ो परोक्ष वाली, सीधी जोड़ लो तो भी पचास पार की आबादी है। लोकतंत्र में पचास और इक्यावन और उनचास का खेल है। आपके पास पचास फीसदी से ज्यादा आबादी, लेकिन आप खाप में बटे हो, आप जात में बटे हो, आप मजहब में बटे हो, इलाके में बटे हो, पार्टियों में बटे हो।
एक बार किसान होकर वोट दे दो, कश्मीर से कन्याकुमारी, असम से गुजरात तक। मैं ये नहीं कहता कौन सरकार को वोट, किस पार्टी को वोट दो, लेकिन जो सरकार आएगी आपसे वादा खिलाफी नहीं कर सकती। लिख के रख लो मेरी बात, जिंदगी में कभी दोबारा धरना देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आलोक वर्मा, एक बार सिर्फ किसान हो जाओ, सिर्फ किसान, ना भाजपा ना कांग्रेस ना सपा ना बसपा ना तृणमूल ना लेफ्ट ना राइट, नथिंग, ना ठाकुर ना बामन ना अगले ना पिछड़े ना मुसलमान ना हिंदू, कुछ नहीं। सिर्फ ये कह दो हम किसान हैं, और एक बार वोट दे के देख लीजिए। अगर सरकार आपके दरवाजे से नहीं चले तो मुझसे कहिएगा आके कि गलत दवा खिला दी। एक बार कोशिश कर लीजिए, अपने विवेक से चुनिए। आपको लगे कि जिसकी आंख में पानी है उसको जिताइए, जिसका जमीन आपको साफ लगे उसको जिताइए एक बार। ये मत हमको समझाइए कि छपरौली में तो यही जीतेंगे तो फिर भुगतो, और शामली में यही जीतेंगे तो भुगतो भैया, फिर भुगतो, और भैया अमरोहा में तो यही जीतेंगे। समझ रहे ना मेरा इशारा? जब ये करना है तो धरना स्थल बने ही है भारत में, आज यहां दीजिए कल वहां दीजिए। अगर भाग्य बदलना है तो सिर्फ पहचान रखिए, मैं किसान हूं, बाकी कुछ नहीं। धन्यवाद।